अटेंशन NIMCET 25 स्टूडेंट, किसी भी एग्जाम की सक्सेस के लिए क्या-क्या इंपॉर्टेंट है। नंबर वन, आपको उसका प्रॉपर सिलेबस पता होना, एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया पता होना, लेवल ऑफ एग्जाम पता होना, किस तरह के क्वेश्चन सॉल्व करना बिल्कुल इंपॉर्टेंट है। पर उससे भी कई गुना ज्यादा इंपॉर्टेंट है उसकी प्रॉपर टाइम पे प्रिपरेशन स्टार्ट करना। मेरे पिछले कई सालों के अनुभव हैं कि कई बच्चों को सब पता होता है, ग्रेजुएशन में इंटर होते ही वो डिसाइड कर लेते हैं कि हमें आगे जाके एमसीए करना है और एमसीए भी एनआईटी से करना है। पर कई बार फर्स्ट ईयर चलो करते हैं उसके बाद करेंगे, कई बार सेकंड ईयर भी निकाल देते हैं और कई बार फाइनल ईयर आते आते भी एक्शन ले लेते हैं और कई बार सोचते हैं चलो हम सेल्फ करेंगे, और ऐसे समय निकलता जाता है और बाद में आके इतना कम टाइम बचता है कि ना तो प्रॉपरली सिलेबस खत्म होता है, ना प्रॉपर प्रैक्टिस होती है और ना ही प्रॉपर कई बार रिजल्ट आता है। तो किसी भी एग्जाम में सक्सेसफुल होने के लिए सबसे इंपॉर्टेंट चीज है कि सारी इंफॉर्मेशन होने के बाद भी आपका राइट डायरेक्शन में प्रिपरेशन करना, यानी आपका एक्शन लेना। तो impetus gurukul का एक न्यू बैच फिफ्थ ऑफ जून से स्टार्ट हो रहा है, जो कि आपको डेफिनेटली अगर आप जीरो भी हैं तो भी आपको हीरो बनाने वाला है, यानी जीरो टू हीरो कैसे बना जाता है वो सीखेंगे। तो ये जो फिफ्थ जून का बैच है, एक्चुअल में तो बैच एटीन जून को स्टार्ट करने वाला था मैं, पर बहुत ज्यादा इंक्वायरीज थी, बच्चों के रेगुलर फोन आ रहे थे और इतना लंबा वेट नहीं करना चाह रहे थे, इसलिए हमने प्रीपोन्ड किया और इसके रजिस्ट्रेशन ओपन हो गए। तो आप इमीडिएटली रजिस्ट्रेशन करवाएं। फिफ्थ जून से बैच होगा और इसमें क्या-क्या होगा सबसे पहले जानिए, क्योंकि ये जानना भी जरूरी है कि किस पैटर्न पे impetus gurukul आपको लेके चलेगा, जिससे आपका सिलेबस टाइम पे हो, प्रॉपर टेस्टिंग हो, टेस्ट पेपर के एनालिसिस हो और कुछ यूनिक चीज है जो शायद आपको कहीं नहीं मिल सकती। नंबर वन, एक तो फिफ्थ जून का जो बैच होगा वो क्लासरूम प्रोग्राम होगा, साथ में ऑनलाइन भी होगा। यदि आप किसी दूसरे एरिया में हैं, मान लीजिए आप भोपाल नहीं आ सकते, इज नो इशू, आप ऑनलाइन पढ़ाई कर सकते हैं और ऑनलाइन भी आपको उसी लेवल का कंटेंट, वही क्लास मिलेंगी जो क्लासरूम वाले बच्चों को मिलती। और यदि आप सेल्फ डिसिप्लिन नहीं है तो आप क्लासरूम आके पढ़ाई कर सकते हैं। और यदि आपकी प्रॉपर सेल्फ स्टडी हो रही है तो आप टेस्ट सीरीज ज्वाइन करके अपनी असेसमेंट कर सकते हैं, क्योंकि impetus gurukul का टेस्ट सीरीज भी बहुत यूनिक है। तो तीनों चीजें बताता हूं। नंबर वन थिंग, ये जो बैच है जून से स्टार्ट होके दिसंबर तक इसमें पहले फर्स्ट राउंड में सिलेबस होगा और बहुत डिटेल में कवर होगा। एवरी डे आपकी नॉर्मली टू क्लासेस होंगी, जिसमें मैथ्स का क्लास, एलआर का क्लास और कंप्यूटर का क्लास साइमल्टेनियसली होगा, क्योंकि न्यू पैटर्न के हिसाब से हम देखें तो सेक्शन वाइज टेस्ट हो गया तो हर सेक्शन पे ध्यान देना जरूरी है। तो impetus gurukul भी उसी बात को लेके चलेगा। इनफैक्ट impetus gurukul ने लास्ट ईयर 24 बैच के नोटिफिकेशन के पहले ही ये जनवरी से स्टार्ट कर दिया था।
लेवल ऑफ टीचिंग वो होगा कि बेसिक से एडवांस लेवल तक आपको पूरा करवाया जाएगा, यानी नाइन टेंथ के बेसिक से पढ़ाना चालू किया जाएगा और जेईई मेंस एडवांस लेवल तक पढ़ाया जाएगा, जिससे आप NIMCET में एक अच्छी रैंक अचीव कर सकें। रेगुलर प्रैक्टिस शीट मिलेंगी जिसे हम डेली प्रैक्टिस टेस्ट बोलते हैं, टॉपिक वाइज टेस्ट मिलेंगे, वीकली टेस्ट मिलेंगे, फुल लेंथ टेस्ट होंगे और जनवरी के बाद पूरा सिलेबस का रिवीजन होगा, प्लस मॉक टेस्ट सीरीज होगी। और एंड में जाते जाते मॉक टेस्ट सीरीज इस तरह से हो जाती है जैसे अभी 24 वाले बच्चों के साथ देखें तो पर डे दो दो टेस्ट आपके होंगे, यानी ये भी यूनिक चीज है। और उससे भी यूनिक चीज जो आपको शायद कहीं नहीं मिल सकती वो ये कि टेस्ट पेपर के प्रिंटेड सॉल्यूशन होने के साथ साथ लाइव सॉल्यूशन भी मैं डिस्कस करता हूं, जिससे आपके क्वेश्चन सॉल्विंग अप्रोच डेवलप होती है, आपको टेक्निक समझ में आती है कि कैसे क्वेश्चन को किया जाए, और बहुत छोटे-छोटे लेवल पे स्केल पे काम किया जाता है जिससे आप एक अच्छी रैंक अचीव कर सकें। और लास्ट फाइव सिक्स सेवन ईयर से अगर आप देखें तो हाईएस्ट नंबर ऑफ सिलेक्शन या highest number of intake NIT में impetus gurukul का है। और आप लोग ध्यान रखिए कि ये NIMCET बैच के साथ साथ अगर आप मान लीजिए सीयूटी को, सीईटी महाराष्ट्र को या अदर स्टेट को भी टारगेट करते हैं तो ये बैच आपकी हेल्प करेगा। अब आप इसे ऑनलाइन ज्वाइन करके पढ़ाई कर सकते हैं और अगर आपको क्लासरूम आना है तो क्लासरूम के लिए भी आ सकते हैं। डिस्क्रिप्शन में नंबर है, कोई भी डाउट हो आप डिस्क्रिप्शन में जो नंबर है उस पर मैसेज करके पूछ सकते हैं। Impetus gurukul ऑलवेज आपको सपोर्ट करेगा, प्रॉपर गाइड करेगा। और यदि आप सेल्फ स्टडी ईमानदारी से अच्छे से कर रहे हैं तो टेस्ट सीरीज ले सकते हैं। उसका भी यूनिक फीचर बता देता हूं कि आपको वीकली एक प्लान दिया जाएगा, उसी प्लान के साथ आपको पढ़ना होगा, जैसे कि जो बैच चल रहा है, और जो टेस्ट होंगे वो टेस्ट आपको पता होंगे और उसके भी लाइव एनालिसिस होंगे। तो याद रखिए कि बहुत बड़ा परसेंटेज होता है जो सोचता तो है कि मुझे ये करना है पर उसके लिए कोई एक्शन नहीं लेता। अभी भी वक्त है, सफिशिएंट टाइम है, वन ईयर का समय है। वैसे तो मैं आपको ये बता दूं कि 25 के बैच एक साल पहले से बच्चों ने चालू कर दिया, बट अभी भी आप कोई बहुत ज्यादा लेट नहीं हुए। अभी भी आप अगर कोशिश करेंगे, क्योंकि अभी भी इस बैच में मैं दो बार सिलेबस करवाऊंगा, तो आप बहुत अच्छे से सिलेबस को कवर करेंगे। और मैंने अभी आपको बोला कि केवल ऐसा नहीं होगा कि बेसिक ही होगा या केवल एडवांस पढ़ा जाएगा, पूरा एक कॉम्बिनेशन के साथ ये क्लासेस होंगी और इसमें आप हर लेवल पे अपने आप को तैयार कर सकते हैं और एक बेस्ट रिजल्ट दे सकते हैं, ये ध्यान रखिए। और impetus gurukul केवल टीचिंग के लिए नहीं, क्वालिटी एजुकेशन के लिए नहीं, बहुत कुछ के लिए जाना जाता है। यहाँ पे आप टीचिंग तो सीखेंगे, मतलब मैथ्स तो सीखेंगे ही, एलआर सीखेंगे, कंप्यूटर सीखेंगे, बट साथ में लाइफ को कैसे जीना और कैसे फेस करना डिफिकल्ट टाइम को, वो सब भी सीखेंगे। तो समय रहते हुए एक्शन लीजिए और इमीडिएटली स्टार्ट हो जाइए। Thank you and all the best.